हेलो दोस्तों स्वागत है आप सुब का इस वीडियो में आज का ये वीडियो जो है काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है आज हम जिस प्लॉट के बारे में डिसकस करने वाले हैं उसका साइज है पंदरा बाई तीस और ये एक बिल्डर फ्लोर है इसके बारे में हम प्रॉसर सुरेश का है पटना भिहार में टीक है और ये ग्राउंड कीफ अब मैं ने इसलिए बतलो यह जो पूरा फ्लॉर है वह आपका ये फ्लॉर चार फूर तक जाएगा और फस्ताना अले तक जाएगा कि अनुकresh है थर्ड ठीक है फॉर्थ इसे साथ से इस प्लॉट को डिजाइन किया हुआ है टू बेडरूम सेट और तो एक चीज और बता दिता हूं मैं आपको इसके साथ हमने टूडी की प्लान के साथ जो है 3D एलिवेशन भी डिजाइन किया हुआ है इसलिए वीडियो को स्किप ना करें सुरू से एंड तक देखें क्योंकि इसमें टेक्निकल काफी टेक्निकल होने वाला है यह वीडियो दोस्तों अगर किसी को प्लॉट डिजाइन करवाना है तो वह मुझसे कंटेक्ट कर सकता है मेरा जो नंबर है वह आपके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जहां पर अगर इस प्लॉट का आपको नक्षा चाहिए तो आप मेरे वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं वह फ्री ऑफ कॉस्ट ठीक है वहां पर आपको पीडिये फॉर्म में आपको यह ड्रॉइंग का नक्षा मिल जाएगा और 3D एलिवेशन भी मिल जाएगी और जिसने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है प्लेश हमारी चैनल को subscribe कर ले जिससे की आपके plot कि size के according आपको वीडियो की notification मिलती रह ज्यादा सब्सक्राइब है यहां से बात करते है हमने सब्सक्राइब कर लेते हैं आठ फुर्ट तक मिल जाएगी ओके अब हम यहां पर मैं यह टिपिकली सारी चीज़ें नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने हर वीडियो में इसको डिस्क्राइब किया हुए पंदरवाइट इसके काफी सारे डिजाइन से मेरे चैनल पर आप उसे दे हैं तो दो मैं इसमें साइज बिढ मताते जाओंगा साथ के साथ मैं इसलिए वीडियो को ध्यान से देखे हैं यह जो मैंने साइज लिया हुआ है यह शे फुट साड़ी तीन इंच लिया हुआ थी वह इसलिए तीन फुट का यह हो जाएगा और तीन फूर्ट तीन इंच का यह हो जाएगा इसको इसी साइज में रखना है जिस साइज में मैंने आपको बताया है ठीक है यहां से हम आप करेंगे यहां से वन टू ट्री फोर फाइट व्लो तो सीलिंग होगी तो अधरवाइस दस फूट में भी चड़ा सकते हैं अब हम बात करते हैं इस रूम की यह रूम आपका जो है इसमें जो हे चार भाई साँड़े 6 बेढ है साँड़े 6 फूट से है और 4 फूट ऐसे ठीक है और यहां पर बड़ा सा 4 फूट के प्रॉक्स हर्मारी मिलती आपको यह मैंने एंट्री दीखा दिए है आप चाहे को में बंद रख सकते हैं क्योंकि मैंने ट्रीडी जो एलिवेशन बनाया हुआ बंद रखा हुआ है और यह विंडो का साइज जो है स्टेंडर्ड है जो उपर तक पॉलो करना ही करना है इस साइज अब बड़ा नहीं कर सकते ठीक है और यह जो डॉटेड में इसके बारे मैं आपको ठीडी में शम्जाओंगा चलिए हमने एंट्री की यहां पर यहां पर यह आठ फुट यह लेंड थे इसकी आठ फुट का एक सोफा यहां पर यह आठ फुट का स्पेस है प्लस यह आपको पूरा मिलता है वे इससे में अब यहां पर यहां पर यहां प्रिख लेarta और यहां पर यह वर 15 बेसिन इससे पर यहां integers यहां पर स्टमारे चालो यह बेडोन यह सब्सक्राइव के वेड्रूम के विट हुआ है जिसमें ऊफका मतलए यहां यह लग जाता है यहां पर किया अगर सेंटर में करते हैं तो वह सब्सक्राइब कर दोनों साइड में इसलिए मैंने इसको मूव कर दिया और एलसीडी भी मिल गए आपको एक अल्मारी मिल इसमें बस यही है और यही फ्लोर प्लैन जो है टिपिकली आपका फॉर फ्लोर तक जाएगा ग्रांट वोस सेकेंड थर्ड थर्ड तक यह जाएगा उसके बाद उपर ममठी होगी फॉर प्लोर पर इसका में एक बाद टाइब इम दिखा देता हूं किस तरीके से होगा इसका टाइब इम कुछ इस तरीके से होगा आप देख सकते हैं अ ही तना ऑद में तक जी में किके कॉलम साइज में रखा हुँ आइज में aproxim रखा crunchy आप इससे साइज छोटा नहीं ले सकते हैं उप से बड़ा कर सकते हैं ऋबसा नहीं ले सकतेए कि यह इसं कि यह बिल्डडर क्लोर है तो इसम्तध्वैश इंक्रीश gratis हो सकता है कॉलम का की एक भाइनों का भी चल जाएगा और नवल ग्लका भी चल जाएगा से मज़िए नव में क्या प्रोप्लम में ठीक है यह फरद है और कुछ नहीं है चलिए हब अब हम थोड़ा सा इसका साइज मैं आपको दिखा देता हूं थोड़ा सा टेंटेटिवली यह साइज है आपका बेडरूम विर्थ जो है साथ फूट आठ इंच है जिसमें से प्यों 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 लगने के बाद जो है साड़े साथ फूट बजेगा प्लास्टर बगेरा क्योंकि यह हमने जो वाल श को ठीक है अब हम चलते हैं इसके एलिवेशन पर साथ के साथ देखते हैं पहले मैं आपको थ्रीडी में अलिवेशन दिखा देता हूं थोड़ा सा यह है आपका 3D एलिवेशन तो घुमांकर इसमें दिखा देता हूं अस्याब को यह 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 आपकी वाल से change plus होगी मतलब जो normal जो wall होगी यह जो wall है यहां से यह change plus होगा plus ऐसे धाई foot का होगा कुछ इस तरीके से इस तरीके से ओके इसमें दो option बन सकता है पहला पहला तो आप इसको या तो रख लो या फिर इसको हटा के जैसे यह white portion है यह normal wall है बस उस पे यह grooving कट गी है cluster के अंदर cluster और POP ठीक है आपका पूरा यह grooving चला जाएगा इस तरीके से वो भी अच्छा लगेगा यहां पे कोई levels जो variation नहीं होगा अभी इसमें यह levels variation है change का अब यहां पे जो है यहां पे भी आपका level variation है यह जो stairs का जो part है वो मैं आपको size बता देता हूँ उतका कितना है यह elevation में जा रहा है यह आपका यह एक second यह पूरा cover हो जाएगा साथ foot का ठीक है तो यहां पे यह 4 इंच का level variation है वो इसलिए कि चार इंच तो यह जो cladding होती है न यह अपकी fundermax cladding होती है तो इसके लिए एक channel बनता है उसके बाद उत पे यह चीज़े लगती है सारी पांच इंच भी हो सकता है ठीक है on side जब काम करेंगे तो थोड़ी बहुत तो चीज़े facing करनी बढ़ती है इसलिए कोई tension नहीं है बाकि हमने entry को कुछ इस तरीके से define किया हुआ है आप देख सकते हैं आप दोनों साइट से slope अ कि एक दोर को जो है ना क्या बोले बारिस की बारिस से बच सके और यह अपकी जो है यहां से दो फ्लोर तक पूरी आपकी गलेजिंग आगई बीच में यह डेडेडर फुट के दोनों साइट पट्टे हो जाएंगे और बीच में पूरी गलेजिंग हो और यह यहां पर यह लाइट है कुछ इस तरीके से ठीक है और यह अब ग्लास रेलिंग ना रखना चाहाँ तो आप यहां पर स्टेल रेलिंग भी लगा सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है और यह वाला यह वाला हमने सेम कलर में रखा हुआ है एक चीज और डिसक्स करने यहां पर जोड़ा है यहां पर यहां पर यह वाली वाल से जो नॉर्मल जो वाल है हमारी उससे हमने दो फूट आगी ले लिया है बैलकनी पर फूट यहां से छोड़ दिया है ठीक है और थोड़ा सा हमने इसमें भी और एक फूट हमने इधर भी बढ़ा दिया है वो इसलिए थोड़ा सा एलिवेशन प्रिटमेंट के वज़े से हमने यह कर दिया अब देख रहे हैं यहां पर विंडो आपकी एक सिंगल आ यह मतलब थोड़ा सा चोटा होगा लेकिन कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि यह टॉप लेवल पे अगर कोई नीचे ख़ड़ा है तो उसको चीज़े नहीं दिखेंगे जब तक उसके लेबल में नहीं हो इसलिए उपर का एलिवेशन और एलिवेशन तो ठीक है लेकिन यह दोर का थोड़ा साइस फ़रक है लेकिन दूर से अगर कोई एंगिल से देखे तो उसको कोई फ़रक नजर नहीं आएगा ठीक है यह सारी चीज़े हो गए अपकी और इसमें भी जो है आपका मंसी और थर्ड फ्लोर कभर है विंडो से पूरा ठीक है आप उस साइड जो है प कि यह खमने यहां पर यह कूराने कंटीनीर यह यह चीज मैं बढ़ा आव पोलिब अब आपको यह का तरीके से सी शेप मालो ईह ठीक है इसी तरीके से अपक्या कर सकते लो कि यह जूसी से एक हैर है दिखा रहूंक्ग इसको चाहो तो आप यहां पर भी ऐसे इसी तरीके से लगा सकते हो इससे क्या होगा यह अपकी एलिवेशन और अच्छी हो जाएगी अब देख सकते हैं आप वह मत देखिया वह कोई किसी और का है मैं आपको कैमरे में दिखाता हूँ ठीक है इस तरीके से आपका लगेगा मतलब यह एक टाइप का फाइफ बन गया पूरा पाइफ ठीक हमने यह 3D में आपको आप डाउन समझा दिया है अब थोड़ा सा चलते हैं हम टूडी ड्राइंग पे इस तरीके से हमने यह जो डॉट्टेड में आपको दिखाया ना वह चीज़ है दोर के ऊपर जो हमने शंचे टाइप डाला हुआ है उसका चज्जा मालों आप वह और हाँ यह जो हमने विंडू पर निकाले ना यह अपका जो है डेड़ फूट निकाले ज्यादा निकालने की जुरूत निये ज्यादा आप एक पुट्ट आर्ट इंच तक निकाल सकते हैं ओके इसमें पॉर्ट्स प्रडॉक्शन नहीं किया है जिससे कि यह वाइट वाला पॉर्शन है वह यहां पर शूर नहीं कर रहा है एक चीछ और यहां पर बता देता हूं यह आप इस तरीके से अगर ना बनाना चाहें हाँ एक इसी ज़र बताना चाला हूं यह थोड़ा सा और इसको बड़ा कर दिया है इससे कोई फरक नहीं पड़ता एक बात आपके दिमाग में जरूर होगी कि यह हमारा पूरा नहीं देखना नीचे का पार्ट तो इसके लिए आप कर सकते हैं कि यहां पे सिर्फ एक एक टेंगल दें इससाब से फिर आपका यह पूरा दिखना सुड़ हो जाएगा ओके एंट्री यहां पर स्लोप आपकी बन गई है आप एक बाइक बस खड़ी कर सकते हैं यहां पर और कुछ नहीं यहां पर हमने दिखाई हुई है प्लस विंडो मैंने इसमें जो है मैं एक डूर ग्राउंड फोर पर दिखाया हुआ है अगर आप चाहें तो रख सकते हैं अधरवाइस कोई जरूत नहीं है रख लेंगे तो भी कोई फरक नहीं पड़ेगा और ना रख तो भी फरक नहीं आप शेयर करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाब अगरे ना अधर शेंगा सब्सक्राइब करें इस फूज्यूर देखने के लिए धन्यवाब